हमास से जारी जंग के बीच अमेरिकी राश्चपती जो बाइडन के बाद बिटिश पीएम रिशी सुनक इसराइल दौरे पर पहुँच गए हैं यहां वो पीएम नेतन्याहु से मुलकात करेंगे बिटिश पीएमों के बयान के मुताबिक सुनक इसराइल पर हमास के आतंकवादी हमले की निंदा करेंगे इसके लावा बीते दो हफ्तों से चल रहे युद में जान गवाने वाले लोगों के लिए समवेदना भी व्यक्त करेंगे बिटिश पीएमों के बयान के मुताबिक सुनक इस बात पर भी जोर देंगे कि किसी भी नागरे की मौत एक तरासदी है वो साथ ही नेताओं से कहेंगे कि अंतराश्टिय समुदाई के रूप में हमास के बरबर आतंगवाद को शेत्र में संघर्ष को बढ़ाने के लिए उत्प्रेरक नहीं बनने देना चाहिए आपको बता दे रिशी सुनक ने गाजा के अस्पताल पर हुए हमले को शेत्र और दुनिया भर के निताओं के लिए संघर्ष को जादा खतरनाक रूप से बढ़ने से रोकने के लिए एक साथ आने का महत्वपूर्ण शड़ बताया इसराइल की अपनी यात्रा पर सुनक गाजा में मानविये गल्यारे को जल से जल खोलने पर जोड़ देंगे इस बयान के मताबिक जब रिशी सुनक इसराइल में होंगे उसी समय विदेश मंतरी जेम्स क्लेवरली मिस्तर तुर्की और कतर में रहेंगे इसके लावा रक्षा मंत्री ग्रांट शॉप्स ने बुद्वार को वाशिंग्टन में अमेरिकी समकक्ष लॉइड आस्टिन से मुलकात की थी